साथियों, आज हम बात कर रहे हैं Labour Law Compliance पर। Labour Law Compliance का स्तर भारत में कम होता जा रहा है, उसके बहुत सारे विशेष रीजन हैं, लेकिन उनमें एक प्रमुख कारण है कि आज एम्प्लॉयर अपने यहाँ Labour Law Compliance भी थर्ड पार्टी के थ्रू कराने लगा है, जिससे थर्ड पार्टी कंप्लायंस पेपर पर तो नजर आती है, लेकिन उसका इम्पैक्ट ना तो एम्प्लॉय सेटिस्फेक्शन में ना एम्प्लॉय एंगेजमेंट रेशियो में नजर आता है। इसीलिए आज जरूरत है कि अपने यहाँ हम लेबर ऑडिट कराकर या कंप्लायंस ऑडिट कराकर अपनी टीम को तैयार करें, ताकि हम उसकी मूल भावना के साथ, जो एक्ट की भावना है उसके साथ उसकी कंप्लायंस कर सकें, जिसको बोलते हैं compliance in letter and spirit. इसीलिए इसी क्रम में मैं और मेरी संस्था वीके डायनामिक लीडरशिप सेंटर पूर्ण प्रयास रहते हैं कि हम इस तरह की कॉम्पिटेंसी अपनी एचआर टीम में डेवलप करें। उसी क्रम में आज हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं और आज हम बात करेंगे Factories Act 1948। Factories Act 1948 में Labour Law Compliance के लिए उसमें दिए गए फॉर्मों को जानना बहुत जरूरी है। आइए एक एक कर उन फॉर्म की डिटेल समझते हैं, ताकि हमें एक्ट के जो कंप्लायंस है उसका मोटा-मोटा स्तर हमें ठीक से समझ में आ जाए। इसी क्रम में हम बात करते हैं कि जब हम फैक्ट्री को पहली बार बनाते हैं या तैयार करते हैं तो हमें कहाँ से शुरुआत करनी है और जब फैक्ट्री का क्लोजर होता है तो कहाँ तक जाना है। इसी क्रम में सबसे पहला फॉर्म आता है form number 1, approval of plans. जब हम फैक्ट्री को खड़ा करना चाहते हैं तो हमें कुछ बिल्डिंग बनानी होती है, कुछ कंस्ट्रक्शन करनी होती है, कुछ प्लेटफॉर्म बनाने होते हैं, कुछ स्ट्रक्चर बनाना होता है, जिसके प्लान्स अप्रूव्ड कराने बहुत आवश्यक हैं, जो इस फॉर्म 1 में डिप्टी डायरेक्टर या डायरेक्टर ऑफ फैक्ट्रीज को फैक्ट्री प्रबंधन द्वारा सबमिट किए जाते हैं। दूसरा फॉर्म है जो इसके साथ साथ जब बिल्डिंग कंप्लीट हो जाती है तो उसकी स्टेबिलिटी के लिए कि यह बिल्डिंग मजबूत है, इसका यह स्टेबिलिटी चार्टर्ड इंजीनियर द्वारा दिया गया सर्टिफिकेट भी डायरेक्टर ऑफ फैक्ट्रीज या डिप्टी डायरेक्टर जो भी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है उसको भेजना आवश्यक है। नंबर 3 हम बात करते हैं registration and licence of work. तो जब हम फैक्ट्री इंसेप्शन में खड़ी कर लेते हैं, तैयार हो जाती है, तो उसका कॉमर्शियल प्रोडक्शन करने से पहले हमें लाइसेंस लेना आवश्यक है, और यदि एक बार लाइसेंस ले लेते हैं तो फिर उसका रिन्यूअल कराना आवश्यक है। तो जो पहली बार लाइसेंस लिया जाता है उसके लिए फॉर्म 3 में हमें अप्लाई करना, जो अथॉरिटी डिप्टी डायरेक्टर या डायरेक्टर ऑफ फैक्ट्रीज है उसको भेजा जाना आवश्यक है। उसमें हमें नंबर ऑफ पर्सन्स और उसकी हॉर्स पावर भी लिखना आवश्यक है, क्योंकि आपकी फी उसी से डिसाइड होती है कि किस कारखाने से कितनी एनुअल फी ली जाएगी। नंबर 4 हम बात करते हैं notice of occupation for registration and grant of renewal of licence, कि जब हम पहली बार हमने रजिस्ट्रेशन कराया तो हमारा ऑक्यूपेशन कब स्टार्ट हुआ, तो उसकी इंफॉर्मेशन पहली बार में तो किसी भी डेट को दे सकते हैं, लेकिन उसका लाइसेंस जब रिन्यूअल कराना होता है तो जिस साल के थर्टी फ़र्स्ट दिसंबर को वह खत्म हो रहा है, उसी साल के end of October thirty first October तक एप्लीकेशन सबमिट होना आवश्यक है। इसीलिए यह डेट याद रखना सबके लिए बहुत कंपलसरी है। वर्तमान में एक सुविधा स्टेट गवर्नमेंट द्वारा सभी स्टेटों में दी जा रही है कि अब लाइसेंस कुछ प्रोसेसेस के लिए एक बार में कई सालों के लिए, पाँच साल के लिए, सात साल के लिए, चार साल के लिए, तीन साल के लिए आपकी सुविधा अनुसार या जो डायरेक्टर ऑफ़ फैक्ट्रीज समझते हैं उचित उस हिसाब से आप अप्लाई कर सकते हैं और अपना लाइसेंस एक बार में ले सकते हैं। नंबर नेक्स्ट है form four A, notice of change of manager. कभी किन्हीं परिस्थितियों में फैक्ट्री मैनेजर चेंज हो जाता है, उसके कारण कई हैं, या तो वह जॉब छोड़ जाए या वह सुपर एनवेट हो जाए, रिटायर हो जाए, या किन्हीं कारणों से दूसरी जगह छोड़कर चला जाए, या एक कारखाने से दूसरे कारखाने में एम्प्लॉयर के यहाँ ही मोबिलिटी पर चला जाए, तो वह इन्फॉर्म करना आवश्यक है। इसी क्रम में आगे है notice of occupation for renewal of licence of factory. यह फैक्ट्री मैनेजर द्वारा सबमिट किया जाता है और इसमें जो हॉर्स पावर है और जो नंबर ऑफ़ वर्कर्स है, यदि उनमें कोई चेंज आता है तो यह बताया जाना आवश्यक है। नंबर है नेक्स्ट फॉर्म फाइव, जो रूल सिक्सटीन सब रूल टू में दिया गया है। यह सर्टिफाइंग ऑफिसर द्वारा इशू किया जाता है कि यहाँ जितने भी लोग अपॉइंट किए गए हैं वो सब काम करने के लिए पूर्णतः सक्षम हैं, इसीलिए इसको सक्षमता का सर्टिफिकेट भी कहा जाता है। नेक्स्ट फॉर्म है फॉर्म नंबर सिक्स, जिसमें एग्जेम्पशंस मिलती है रूल ट्वेंटी टू और रूल एट्टी वन में। वो इन तीन चार चीजों से रिलेटेड हो सकती है, जैसे वीकली ऑफ डे है, वीकली हॉलीडे है, या notice of change in holidays है, वर्किंग आवर्स है, स्प्रेड ओवर है। तो इन चीज़ों में जब कभी किन्हीं विशेष परिस्थितियों में चेंज आता है तो यह बताया जाना या एग्जम्पशन लेना आवश्यक है। नंबर नेक्स्ट है जो जहाँ ड्राई प्रोसेस होती है वहाँ ह्यूमिडिटी रजिस्टर मेंटेन करना आवश्यक है। जैसे मैं एक उदाहरण दे सकता हूँ टेक्सटाइल का, तो वहाँ यह रजिस्टर फॉर्म सेवन रखना आवश्यक है। नेक्स्ट है form eight, record of lime washing. जो फैक्ट्री की बिल्डिंग है या जो जितनी भी यूटिलिटी सर्विसेज है, चाहे वो लेटरिन्स है या यूरिनल्स हैं, कैंटीन है, रेस्ट रूम्स हैं, क्रचेज है, उन सब का वाइट वॉश या पेंटिंग होना और उसका रिकॉर्ड रखा जाना बहुत आवश्यक है, जिसके लिए रजिस्टर है। नेक्स्ट है record of hoists, lifts and tools and tackles. जो कारखाने में किसी सामान को या मशीनरी को या प्रोसेस में आने वाले उठाने के टूल्स एंड टैकल्स हैं, उनका रिकॉर्ड इस रजिस्टर में रखा जाता है। नेक्स्ट है फॉर्म नाइन, जिसमें हम प्रेशर वेसल्स, या तो वैक्यूम में काम होता है या हाई प्रेशर पर काम होता है, तो वो कभी-कभी बस्ट हो जाते हैं, इसलिए उनकी बार-बार टेस्टिंग होना, उनका रिकॉर्ड मेंटेन किया जाना, उनकी थिकनेस चेक होना, उनकी स्ट्रेंथ चेक होना कंपलसरी है। नेक्स्ट है फॉर्म दस, जिसमें ओवर टाइम और मास्टर रोल का रिकॉर्ड रखा जाता है कि एम्प्लॉय ने किस दिन कितना काम किया, कितना ओवर टाइम किया, उसके वीक में 48 आवर्स से ज़्यादा जो काम किए हैं वह ओवर टाइम में काउंट होते हैं। नेक्स्ट फॉर्म है form 11 notice of period of work. ये सेक्शन 77 और 99 में मेंटेन किया जाता है। हर फैक्ट्री मैनेजर को रखना आवश्यक है कि उसने कितना काम किया और उसका पेमेंट किस तरह से हुआ। नेक्स्ट है फॉर्म बारह है, जिसमें रजिस्टर ऑफ एडल्ट वर्कर्स, जो वर्कर वहाँ काम करते हैं उन सब की डिटेल, उन सब की एज, उनका एड्रेस रखना बहुत जरूरी है। फॉर्म थर्टीन लगभग अब खत्म की आवश्यकता या उसे ओमिटेड मान सकते हैं, क्योंकि चाइल्ड रखना कंपलसरी लीव बंद कर दिया गया है, no child worker can be employed, तो इसीलिए इसकी अब कोई सार्थकता रह नहीं गई है, लेकिन एक्ट में है इसलिए मेंटेन करना जरूरी है। नो चाइल्ड वर्कर वर्कर आप रख सकते हैं। नेक्स्ट है form fourteen register of leave with wages, जो कारखाने में काम करते हैं प्रत्येक वर्कर को, इनमें केवल चार या पाँच लोग छूट जाते हैं, जैसे factory manager, occupier, welfare officer, safety officer और सर्टिफाइड सर्जन या मेडिकल ऑफिसर। अन्य सभी इसमें वर्कर की तरह ट्रीट होते हैं। तो उनको कितनी छुट्टी मिली, क्योंकि 20 दिन काम करने पर एक दिन की छुट्टी के लिए वह एंटाइटल हो जाता है, तो उसने कब वह अवेल की, उस एक्ट में पूरा प्रावधान में या रूल्स, स्टेट रूल्स में दिया हुआ है, उस हिसाब से उसको छुट्टी देना और उसका रिकॉर्ड मेंटेन करना आवश्यक है। नेक्स्ट है फॉर्म 15 लीव बुक। यह प्रत्येक एम्प्लॉय वर्कर को या एम्प्लॉय को दिया जाना आवश्यक है। आज तो डिजिटलाइजेशन का जमाना है, आप इसे डिजिटल फॉर्म में भी दे सकते हैं। नेक्स्ट है form 16 nomination form in case of death. जब किसी एम्प्लॉय की इंसिडेंट या एक्सीडेंट में डेथ हो जाती है तो कुछ बेनिफिट्स उसके नॉमिनी को मिलते हैं, इसीलिए यह भरा जाना जब आदमी एम्प्लॉयमेंट में आए तभी भरकर उसके पर्सनल फाइल में रखना आवश्यक है। नेक्स्ट है फॉर्म सत्रह हेल्थ रजिस्टर, कि जब आदमी को हम अपॉइंट करते हैं तो उसका हेल्थ रिकॉर्ड क्या है, और कुछ प्रोसेसेस में ऑक्यूपेशनल डिजीज होने की संभावना है, इसलिए उनका मेडिकल हेल्थ चेकअप साल में एक बार या दो बार डिपेंड करता है कि वो किस प्रोसेस में किस लेवल पर काम कर रहे हैं, उस हिसाब से एक्ट में प्रावधान है, इसलिए इनका रिकॉर्ड रखा जाना आवश्यक है। नेक्स्ट है फॉर्म 18 नोटिस ऑफ एक्सीडेंट्स और डेंजरस ऑपरेशन रिजल्टिंग डेथ। जिन केसों में या तो हैवी बॉडी इंजरी फेटल हो जाए या डेथ हो जाए तो उसकी सूचना 12 घंटे में दिया जाना आवश्यक है। और जिन केसों में डेंजरस ऑकरेंस तो है लेकिन डेथ नहीं हुई है, बॉडीली इंजरी हुई है, तो उसमें आपको फॉर्म 18 ए में सूचना देना आवश्यक है। इसके लिए कोई टाइम निश्चित नहीं है, लेकिन सूचना अवश्य देनी चाहिए। अब हम बात करते हैं फॉर्म 19 की, नोटिस ऑफ सर्टेन डिजीजेस। यदि कुछ डिजीज हो जाती हैं तो फॉर्म 19 में आपको आपको मतलब फैक्ट्री मैनेजर को भरकर यह है कॉम्पिटेंट अथॉरिटी डिप्टी डायरेक्टर या director of factories of state को देना आवश्यक है। Form twenty abstract of the act of 1948 और रूल्स मैं यूपी में 1950 है, बाकी स्टेट में अलग भी हो सकते हैं। तो उनको या तो कॉन्स्पिशियस प्लेसेस पर या कन्वीनियंट प्लेसेस पर या मेन गेट के आसपास एब्स्ट्रैक्ट को डिस्प्ले करना आवश्यक है। नंबर 11 पर, नंबर 25 पर आता है फॉर्म नंबर 21 यह ईयरली रिटर्न का फॉर्म है, जो 31 दिसंबर तक की डेटा से भरा जाता है और उसको 15 जनवरी तक भेजना आवश्यक है। दूसरा हाफ़ ईयरली रिटर्न है जो थर्टी जून तक के डेटा के लिए एक जनवरी से थर्टी जून तक और इसको पंद्रह जुलाई तक भेजना आवश्यक है। इसमें बहुत सारी सूचनाएँ हैं, पर्टिकुलरली इसमें accident, incident, leave with wages कितनों को मिली, कितने को नहीं मिली, कौन कौन आए, कितने गए, कितने को लीव का बेनिफिट हुआ, किसको लीव एनकैशमेंट हुआ, ये सब जानकारी इसमें आती है। इसलिए इन सबको ठीक से समझना, भरना और भेजना आवश्यक है। अगला फॉर्म है फॉर्म तेईस, रजिस्टर ऑफ़ एक्सीडेंट और डेंजरस ऑकरेंस। यह फैक्ट्री मैनेजर द्वारा रूल 122 में मेंटेन किया जाना आवश्यक है और जब भी कभी ज़रूरत पड़े तो इसको दिखाया जाना भी ज़रूरी है। नेक्स्ट हम बात करते हैं फॉर्म 24 जो ओमिट कर दिया गया है, इसकी अब आवश्यकता नहीं रह गई है। Form 25 record of workers who can work on machine in motion. आज डिजिटलाइजेशन का जमाने से पहले मॉडर्नाइजेशन और ऑटोमाइजेशन का जमाना है, मशीनें बहुत हाई स्पीड पर काम करती हैं, तो जो मशीन मोशन में रहती हैं उन पर कौन काम कर सकता है, कौन ट्रेंड है, उसका स्किल सेट क्या है, उसका एक रिकॉर्ड बनाया जाता है और वही लोग उन स्थानों पर काम कर सकते हैं जो जहाँ के लिए नॉमिनेट किए गए हैं या ट्रेंड है। अगला फॉर्म है 26 सर्टिफिकेट ऑफ़ फिटनेस। जब आदमी बीमार हो जाता है, इंसिडेंट हो जाता है, एक्सीडेंट हो जाता है, तो उसका एक फिटनेस सर्टिफिकेट दिया जाता है, उसके बाद ही वह काम पर आ सकता है। उसको रिकॉर्ड में रखना भी बहुत आवश्यक है, ज़रूरत पड़ने पर दिखाया जाना आवश्यक है। अगला फॉर्म है फॉर्म 27 हेल्थ रजिस्टर, क्योंकि हर साल मेडिकल हेल्थ चेकअप यह डिपेंड करता है कि जो अपने हैजार्डस ऑपरेशन है उनमें छह महीने में भी हो सकता है, कुछ प्रोसेस पर एक साल में हो सकता है। तो जहाँ जो प्रोसेस अलाउ की जा रही है, जो उसका सिस्टम है, उस हिसाब से हेल्थ रिकॉर्ड रखना आवश्यक है। इसका पर्पज यह है कि जब एम्प्लॉय ने ज्वाइन किया तो वह पूर्णतः स्वस्थ है, जब एम्प्लॉयमेंट छोड़कर जा रहा है तब भी वह पूर्णतः स्वस्थ है, उसे कोई भी ऑक्यूपेशनल डिजीज ना तो हुई है ना होने की संभावना है। अगला फॉर्म है form 28 report of examination test dust extraction और सस्पेंशन सिस्टम। यह इसलिए उन उद्योगों के लिए जरूरी है जहाँ धूल उड़ती है, जैसे हस्क है या राइस इंडस्ट्री है या फ्लोर मिल्स हैं या केमिकल्स हैं जहाँ फ्यूम्स होती हैं, डस्ट होती है, तो वहाँ यह रिकॉर्ड मेंटेन किया जाना जरूरी है। तो ये मोटे मोटे कुछ कंप्लायंस के फॉर्म्स है, ये उनकी जानकारी है। अब इसके अतिरिक्त कुछ अपॉइंटमेंट होना आवश्यक है, इसीलिए उनको भी साथ के साथ जानना जरूरी है।
सबसे पहला अपॉइंटमेंट प्रत्येक कारखाने में जहाँ नंबर 500 या उससे अधिक हैं, वह सेक्शन 49 के तहत वेलफेयर का होना आवश्यक है, वेलफेयर ऑफिसर का होना आवश्यक है। दूसरा सेफ्टी ऑफिसर 40 बी में जहाँ हज़ार लोग हैं और यदि हैजार्डस प्रोसेस है तो केवल ढाई सौ लोग हैं। तीसरा मेडिकल ऑफिसर जहाँ दस, ये सेक्शन दस के तहत जहाँ पचास लोग काम करते हैं या पचास से अधिक लोग काम करते हैं। इसके अतिरिक्त फैक्ट्री मैनेजर नॉमिनेट करना आवश्यक है क्योंकि वह सब इन चीजों को मेंटेन करने का, तो यह सब जानकारी आवश्यक है। आज हम केवल फैक्ट्री एक्ट पर उन्हीं चीजों की बात कर पाए जो बहुत कंप्लायंस में आवश्यक है। इससे अधिक आप जानना चाहते हो तो आप मुझे या मेरी संस्था वीके डायनेमिक लीडरशिप सेंटर को लिख सकते हैं। वीके डायनेमिक लीडरशिप सेंटर इस तरह के सर्टिफाइड कोर्सेज भी कराता है ताकि आपकी आईआर कॉम्पिटेंसी या लेबर लॉ कंप्लायंस की स्किल आप में डेवलप हो सके। आप चाहें तो उनसे संबंध स्थापित कर इस तरह के कोर्सेज ऑनलाइन भी कर सकते हैं। आज इतना ही, आगे फिर नए किसी एक्ट पर नए विषय पर बात करेंगे। आपका सहयोग देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।